Welcome to Vidya ki janani. भारतीय अर्थव्यवस्था एवं राज्य व्यवस्था से बनने वाले बहुत सारे प्रश्नों को इस वीडियो में, ऑडियो में लेके आए हैं तो आप इसके बिल्कुल नहीं करिए, पूरा ज़रूर देखिए, लास्ट तक आपको बहुत सारे प्रश्न मिलेंगे। भारतीय अर्थव्यवस्था कैसी व्यवस्था है? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था है। मिश्रित अर्थव्यवस्था कौन सी कैसी होती है? तो सरकारी एवं निजी कंपनियों की सह अस्तित्व को हम मिश्रित अर्थव्यवस्था कहते हैं। राष्ट्रीय आय की गणना कहाँ की जाती है, किसके द्वारा की जाती है? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा की जाती है। राष्ट्रीय आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा की जाती है। मुद्रा स्फूर्ति से सर्वाधिक लाभ होता है ऋणी को। मुद्रा स्फूर्ति से सबसे ज़्यादा जो मुद्रा स्फूर्ति होती है उसे सबसे ज़्यादा लाभ किसको होता है? तो ऋणी को होता है। मुद्रा अवमूल्यन, जब देश की मुद्रा का मूल्य डॉलर की अपेक्षा कम कर दिया जाता है तो इस स्थिति में निर्यात बढ़ता है और आयात कम हो जाता है। इसको क्या कहते हैं? तो मुद्रा अवमूल्यन कहा जाता है। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना सर्वप्रथम किया दादा भाई नौरोजी ने। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना सर्वप्रथम किसने किया? तो दादा भाई नौरोजी ने किया। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को हुआ। आरबीआई का जो राष्ट्रीयकरण हुआ वो 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को हुआ। एक रुपए के नोट पर हस्ताक्षर होता है किसका? तो वित्त सचिव का होता है। एक रुपए के नोट पर हस्ताक्षर होता है वित्त सचिव का। वित्त विभाग के सदस्य होते हैं पाँच। जो वित्त विभाग के सदस्य होते हैं वो कितने होते हैं? तो पाँच होते हैं। बैंकों का बैंक है आरबीआई। बैंकों का जो बैंक है वो कौन सा है? तो आरबीआई है। भारत में शेयर बाजार पर नियंत्रण किया जाता है किसके द्वारा? तो सेबी द्वारा। भारत में जो शेयर बाजार पर नियंत्रण किया जाता है वो किसके द्वारा किया जाता है? तो सेबी द्वारा किया जाता है। निफ्टी स्टॉक एक्सचेंज है कहाँ? तो दिल्ली में है। जो निफ्टी स्टॉक एक्सचेंज है वो कहाँ है? तो ये दिल्ली में है। चेल्लैया समिति का संबंध है कर सुधारों से। जो चेल्लैया समिति का संबंध है वो कर सुधारों से है। नरसिंहन समिति का संबंध है बैंक सुधारों से। जो नरसिंहन समिति का संबंध किससे है? तो बैंक सुधारों से है। और चेल्लैया, जो चेल्लैया समिति का संबंध है वो कर सुधारों से है। अर्थशास्त्र का जन्मदाता किसे माना जाता है? तो एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जन्मदाता माना जाता है। एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जन्मदाता माना जाता है। केंद्रीय कर किसे कहते हैं? तो निगम कर, उत्पादन शुल्क, संपत्ति कर, आयकर, इसको हम केंद्रीय कर कहते हैं। केंद्रीय कर किसे कहा जाता है? तो निगम कर, उत्पादन, उत्पाद कर शुल्क और संपत्ति कर, आयकर, ये सब केंद्रीय कर के अंतर्गत आता है।
राज्य कर के अंतर्गत कौन सा क्या आता है? तो भूमि कर, मनोरंजन कर, बिक्री कर। राज्य कर के अंतर्गत आता है भूमि कर, मनोरंजन कर और बिक्री कर। कृषि हेतु ऋण देने वाली संस्था है नाबार्ड। जो कृषि हेतु ऋण देने वाली संस्था है वो कौन सी है? तो नाबार्ड है। ग्रामीण युवकों को रोजगार हेतु प्रशिक्षण देने वाली जो संस्था है वो कौन सी है? तो कपार्ट है। ग्रामीण युवकों को रोजगार हेतु प्रशिक्षण देने वाली संस्था है कौन सी? तो कपार्ट है, जिसका नाम कपार्ट है, जो ग्रामीण युवकों को रोजगार हेतु प्रशिक्षण देने वाली संस्था है। भारत में पंचवर्षीय योजना की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी से की गई। भारत में जो पंचवर्षीय योजना की शुरुआत की गई वो कब से की गई? तो उन्नीस सौ इक्यावन से की गई। नीति आयोग की स्थापना कब की गई? तो एक जनवरी 2015 को की गई। नीति आयोग की स्थापना एक जनवरी 2015 को की गई। नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री। जो नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है वो कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होता है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना के प्रस्तुतकर्ता हैं पी सी महा महालनोबिस। द्वितीय पंचवर्षीय योजना के प्रस्तुतकर्ता कौन है? तो पी सी महालनोबिस हैं। भारत में हरित क्रांति के जन्मदाता कौन है? तो एम एस स्वामीनाथन है। भारत में हरित क्रांति के जन्मदाता कौन है? तो एम एस स्वामीनाथन है। विश्व में हरित क्रांति के जन्मदाता कौन है? तो नॉर्मन बोरलाग हैं। विश्व में हरित क्रांति के जन्मदाता नॉर्मन बोरलाग हैं। भारत में हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव पड़ा गेहूं पर। भारत में हरित क्रांति का सर्वाधिक प्रभाव किस पे पड़ा? तो गेहूं पर पड़ा। भारत में हरित क्रांति का सबसे कम प्रभाव पड़ा दलहन एवं तिलहन पर। सबसे ज़्यादा प्रभाव किस पे पड़ा? भारत में हरित क्रांति का सबसे ज़्यादा प्रभाव गेहूं पर पड़ा और सबसे कम प्रभाव दलहन एवं तिलहन पर पड़ा। दलहन एवं तिलहन पर सबसे कम प्रभाव पड़ा। ऑपरेशन फ्लड संबंधित है दुग्ध दुग्ध आपूर्ति से। ऑपरेशन जो फ्लड संबंधित है वो किससे संबंधित है? तो दुग्ध आपूर्ति से संबंधित है। रजत क्रांति संबंधित है अंडा उत्पादन से। जो रजत क्रांति संबंधित किसे है? ये अंडा उत्पादन से है। रोलिंग प्लान चलाया गया छठवीं छठवीं पंचवर्षीय योजना में। रोलिंग प्लान कब चलाया गया? तो छठवीं पंचवर्षीय योजना में चलाया गया। बेरोजगारी एवं गरीबी पर पहली बार ध्यान दिया गया पांचवीं पंचवर्षीय योजना में। बेरोजगारी एवं गरीबी पर पहली बार ध्यान दिया गया कब? तो पांचवीं पंचवर्षीय योजना में। ये रहे भारतीय अर्थव्यवस्था से बनने वाले प्रश्न और आगे राज्य व्यवस्था से बनने वाले प्रश्नों को जानते हैं इस ऑडियो में। संविधान की कुंजी कहा जाता है प्रस्तावना को। संविधान की कुंजी किसे कहा जाता है? तो प्रस्तावना को संविधान की कुंजी कहा जाता है। संप्रभुता, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। जो संप्रभुता और समाजवादी पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया बयालीसवें संशोधन के द्वारा। मिनी संविधान कहा जाता है बयालीसवें संविधान संशोधन को। मिनी संविधान किसे कहा जाता है? तो बयालीसवें संविधान संशोधन को हम मिनी संविधान के नाम से जानते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल उत्तरदायी होता है किसके प्रति? तो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। केंद्रीय मंत्रिमंडल उत्तरदायी होता है लोकसभा के प्रति। लोकसभा के प्रति कौन उत्तरदायी होता है? तो लोक केंद्रीय मंत्रिमंडल उत्तरदायी होता है लोकसभा के प्रति। संवैधानिक उपचारों का उल्लेख है अनुच्छेद बत्तीस में। संवैधानिक उपचारों का उल्लेख किसमें है? तो अनुच्छेद बत्तीस में है। अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा है संवैधानिक उपचारों के मूल अधिकार को। अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा है किसको? तो संवैधानिक उपचारों के मूल अधिकार को अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा है। ग्राम पंचायतों के गठन की अवधारणा का उल्लेख है अनुच्छेद 40 में। ग्राम पंचायतों के गठन की अवधारणा का उल्लेख कहाँ है? तो अनुच्छेद 40 में है। राष्ट्रपति द्वारा मृत्युदंड की सजा की माफी का उल्लेख है अनुच्छेद बहत्तर में। फिर से सुनिए, राष्ट्रपति द्वारा मृत्युदंड की जो सजा की माफी का उल्लेख है वो अनुच्छेद बहत्तर में है। राजभाषा हिंदी तथा लिपि देवनागरी होगी, ये किसमें है? तो अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में है। राजभाषा हिंदी तथा लिपि देवनागरी होगी, ये अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस में है। अनुच्छेद 370 संबंधित है जम्मू कश्मीर से। जो अनुच्छेद 370 है वो किससे संबंधित है? तो जम्मू कश्मीर से संबंधित है। प्राकलन समिति के कितने सदस्य होते हैं? तो तीस सभी लोकसभा से। तीस सदस्य होते हैं, सभी लोकसभा से होते हैं। जो प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? प्राकलन समिति में कितने सदस्य होते हैं? तीस सदस्य होते हैं और ये लोकसभा से होते हैं। लोक लेखा समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन कहा कहते हैं। लोक लेखा समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहनें कहते हैं। लोकसभा सदस्य की न्यूनतम आयु निर्धारित की गई है पच्चीस वर्ष। लोकसभा सदस्य की न्यूनतम आयु कितनी निर्धारित की गई है? तो पच्चीस वर्ष की गई है। और राज्यसभा सदस्य की न्यूनतम आयु निर्धारित कितनी की गई है? तो तीस वर्ष की गई है। लोकसभा लोकसभा में पच्चीस वर्ष और राज्यसभा के तीस वर्ष। राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल होता है छः वर्ष। जो राज्यसभा सदस्यों का कार्यकाल होता है वो होता है छः वर्ष का। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के लिए न्यूनतम आयु है पैंतीस वर्ष। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के लिए कितनी न्यूनतम आयु होती है? तो पैंतीस वर्ष होती है। निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति कौन थे? तो नीलम संजीव रेड्डी थे। निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति कौन थे? तो नीलम संजीव रेड्डी थे। भारत में कितने भाषाओं का उल्लेख है? तो बाईस भाषाओं का उल्लेख है ये आठवीं अनुसूची में। आठवीं अनुसूची में कितने भाषाओं का उल्लेख है? तो बाईस भाषाओं का उल्लेख है। संपत्ति के अधिकार को समाप्त कर दिया, विधिक अधिकार किया गया चौवालीसवें संशोधन, संविधान संशोधन द्वारा। संपत्ति के अधिकार को समाप्त कर दिया गया, समाप्त कर विधिक अधिकार किया गया चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। मूल कर्तव्यों का उल्लेख अनुच्छेद इक्यावन में, इक्यावन का में है। शिक्षा किस सूची के अंतर्गत है? तो समवर्ती सूची के अंतर्गत है। शिक्षा किस सूची के अंतर्गत आता है? तो समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। अस्पृश्यता के अंत से संबंधित अनुच्छेद है अनुच्छेद सत्रह। अस्पृश्यता के अंत से संबंधित अनुच्छेद कौन सी है? तो अनुच्छेद सत्रह है। धन विधेयक प्रस्तुत किया जाता है लोकसभा में। जो धन विधेयक प्रस्तुत किया जाता है वो कहाँ किया जाता है? तो लोकसभा में किया जाता है। जीएसटी अधिनियम कौन सा संविधान संशोधन है? तो एक सौ एक, एक सौ एकवां संशोधन है। जीएसटी अधिनियम कौन सा संविधान संशोधन है? तो एक सौ एकवां संशोधन है। संसद के दो सत्रों के बीच छह माह से भी से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। संसद के दो सत्रों के बीच छह माह से अधिक अंतर नहीं होना चाहिए। राष्ट्रपति को शपथ ग्रहण कराता है सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। राष्ट्रपति को शपथ ग्रहण कौन कराता है? तो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कराता है। लोकसभा एवं राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है लोकसभा सभा अध्यक्ष। लोकसभा एवं राज्यसभा के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है कौन? तो लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। सामान्यतः बजट फरवरी के अंतिम तिथि को प्रस्तुत किया जाता है। सामान्यतः जो बजट होता है वो कब कब प्रस्तुत किया जाता है? तो फरवरी की अंतिम तिथि को प्रस्तुत किया जाता है। फ्रेंड्स, ये रहे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और मिलते हैं नेक्स्ट ऑडियो में। पूरा सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।